Welcome to Blade Learner K12. आज हम डिवीजन बाय 11 पढ़ेंगे। It's me Amit Kumar. अगर आप इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखे हैं, पहले उसे देखें, फिर इस वीडियो को देखें। सभी एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। 19 में 11 से यदि डिवाइड करें, 11 वन जा 11 एंड 8 रिमाइंडर। कितना इजी डिवीजन है। आपको ट्रिक सीखना है, मैं क्योंकि अभी बड़े-बड़े नंबर भी आएंगे डिवाइड करने को। वैदिक मैथ क्या बोलता है, जिसमें डिवाइड करना है उसको लिखेंगे एंड फर्स्ट डिजिट को from left you write down as it is, और क्रॉस सब्ट्रैक्शन करेंगे from upper digit minus lower digit subtraction करेंगे। 9 माइनस 1 कितना आता है, 9 माइनस 1 8, 8 को नीचे लिख देंगे, ठीक है। इसमें क्या होगा, लास्ट डिजिट, लास्ट डिजिट जो है ना, लास्ट डिजिट वो हो जाएगा रिमाइंडर। लास्ट डिजिट क्या होगा, remainder and remaining, remaining quotient. Method समझ में आया? Last digit, remainder and remaining quotient. ये जो अपना डिवीजन था इसमें लास्ट डिजिट 8, 8 क्या आया दिख रहा होगा आपको, रिमाइंडर एंड रिमेनिंग 1 कोशेंट। अगर नहीं समझ में आया नेक्स्ट डिवीजन में अच्छे समझ में आएगा। 56 को 11 से डिवाइड करना है, कुछ नहीं करेंगे, 5 6 5 नीचे आ जाएगा and cross subtraction 6 minus 5 1, 1 जो है last 1 will be remainder and remaining 5 will be quotient. Understood? यहाँ पे क्या है, 5 क्या आ जाएगा कोशेंट इस पोजीशन पे, and after division remainder 1 will come here. देखिए 11 से डिवाइड करना है 529 को, चलिए डिवाइड करते हैं वैसे अपना मेथड से, वैदिक मैथमेटिक मेथड 5 2 9, 5 एज इट इज सब्ट्रैक्ट करना है, याद रहे upper digit minus low bottom one means what, 2 minus 5, 2 minus 5 तो डिवाइड सब्ट्रैक्ट नहीं होगा ना, 2 इज अ स्मॉलर वन। इसमें यहाँ पे मेथड सीखिए, कैरी वाला मेथड। यहाँ पे मेथड क्या कहता है, इस 5 को हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे 1 से, मीन्स 5 माइनस 1 क्या हो जाएगा 4, और ये 1 यहाँ पे आ जाएगा।
Means 2 will become 12 and 5 will become 4. 12 minus 4 कितना होगा? 12 माइनस 4 8। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, अगेन यहाँ पे हमको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। 9 माइनस 8 क्या होगा, 9 माइनस 8 1। तो हमारा आंसर क्या आया इसमें, आंसर लास्ट 1 जो है वो रिमाइंडर आएगा 1 यहाँ पे, एंड रिमेनिंग 4 8 48 कोसेंट। डिवाइड करना है 3172 को, 3172, 3 will come down and यहां पे क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करेंगे, upper minus lower, 1 minus 3 subtract होगा नहीं होगा, ये 3 से एक कम हो जाएगा, 3 से 2 में कन्वर्ट हो जाएगा, ये यहाँ पे क्या आ गया 1, ये 1 से हो गया 11, 11 माइनस 2 सब्ट्रैक्टेड कितना होगा 9। ठीक है, now cross subtraction, 7 minus 9 subtract होगा नहीं होगा, 9 से एक कम 8, और ये जितना कम 1 यहाँ पे आ गया। अब 17 माइनस 8 बिल्कुल 9, गॉट इट। अब यहाँ पे क्या है कि इसको क्रॉस सब्ट्रैक्ट करना है, 2 माइनस 9 नहीं सब्ट्रैक्ट होगा, 2 माइनस 9 ये 9 से एक कम 8 हो जाएगा, यहाँ पे जितना है 1 कैरी इधर आ गया, तो ये 12 माइनस 8 बिल्कुल सब्ट्रैक्ट होगा एंड यहाँ पे हो जाएगा 4। आंसर क्या आया हमारे पास, आंसर 2 8 8 4, 2 8 8 4। लास्ट डिजिट ऑलवेज क्या होगा, last digit remainder and remaining ये क्या होगा, कोसेंट। ठीक है, समझ में आया? And this is remainder. Thank you, all the best.